स्वागत करते हैं आप सभी का अपने YouTube channel JSSC DEFENCE ZONE में। आज हम 25 अक्टूबर 2020 से संबंधित करंट अफेयर के कुछ क्वेश्चन को देखेंगे। इसके साथ ही अगर आप 1 अक्टूबर से 15 अक्टूबर तक की वन लाइनर करंट अफेयर 2020 की वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आइए आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस दिन विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन ए 21 अक्टूबर, ऑप्शन बी 23 अक्टूबर, ऑप्शन सी 24 अक्टूबर या ऑप्शन डी 25 अक्टूबर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 25 अक्टूबर। विश्व पोलियो दिवस जो है वह 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व भर में पोलियो वायरस से होने वाली बीमारी को दूर करने के लिए तथा इसके संबंध में लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस रेलवे जोन ने वैग ऑन व्हील्स सेवा शुरू की है? ऑप्शन ए पूर्व रेलवे, ऑप्शन बी उत्तर रेलवे, ऑप्शन सी मध्य रेलवे, ऑप्शन डी पूर्व मध्य रेलवे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मध्य रेलवे। भारत के मध्य रेलवे जोन ने वैग ऑन व्हील सेवा को शुरू किया है। नेक्स्ट है, नाटो में किस देश ने अंतरिक्ष केंद्र स्थापित करने पर सहमति व्यक्त की है? ऑप्शन ए चीन, option B Germany, option C America या ऑप्शन डी फ्रांस। तो हाल ही में नाटो ने जर्मनी में अपना अंतरिक्ष केंद्र स्थापित करने पर सहमति व्यक्त किया है। नाटो की स्थापना उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में हुई थी और नाटो का मुख्यालय बेल्जियम की राजधानी ब्रसेल्स में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यस बैंक ने कितने रुपए का शुद्ध लाभ प्राप्त किया है? ऑप्शन ए 150 करोड़, ऑप्शन बी 120 करोड़ रुपए, ऑप्शन सी एक सौ उनतीस करोड़ रुपए, ऑप्शन डी 130 करोड़ रुपए। तो हाल ही में यस बैंक ने एक सौ उनतीस करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ अर्जित किया है। नेक्स्ट है, सुनंदा सम्मान किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? Option A Paschim Bengal, option B Orissa, option C Kerala, option D Uttar Pradesh. तो हाल ही में सुनंदा सम्मान जो है वह उड़ीसा राज्य के द्वारा शुरू किया गया है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री श्री नवीन पटनायक जी हैं तथा राज्यपाल गणेशी लाल बने हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में शामिल होने वाला नया देश कौन है? Option A Oman, option B मिस्र, option C Andorra, option D Kyrgyzstan. तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का एक सौ नब्बेवां देश जो है वह अंडोरा को बनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 1945 ईस्वी को हुई थी। इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी अमेरिका में स्थित है। नेक्स्ट है, शहरी शिक्षा नीति में सुधार के लिए किसके द्वारा पैनल गठित किया गया है? ऑप्शन ए राष्ट्रीय विकास परिषद, ऑप्शन बी नीति आयोग, ऑप्शन सी क्षेत्रीय परिषद या ऑप्शन डी केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय। तो हाल ही में शहरी शिक्षा नीति में सुधार हेतु नीति आयोग ने पैनल गठित किया है। नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई थी। इसे योजना आयोग को समाप्त करके बनाया गया था। नीति आयोग के अध्यक्ष नरेंद्र मोदी तथा उपाध्यक्ष राजीव कुमार जी हैं। नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजीव गांधी किसान न्याय योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने किया है? Option A Madhya Pradesh, option B Orissa, option C Chhattisgarh या ऑप्शन डी झारखंड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने राजीव गांधी किसान न्याय योजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट है, कोरोना वॉच ऐप की शुरुआत किसने की है? Option A Kerala, option B Karnataka, option C Telangana, option D Andhra Pradesh. हाल ही में कोरोना वॉच ऐप की शुरुआत जो है वह कर्नाटक के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे 35 साल बाद इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की गवर्निंग बॉडी का चेयरमैनशिप मिला है? Option A Bharat, option B चीन, ऑप्शन सी रूस या ऑप्शन डी फ्रांस। तो हाल ही में 35 साल बाद इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की गवर्निंग बॉडी में मेंबरशिप, चेयरमैन की मेंबरशिप प्राप्त करने वाला देश है भारत। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 1 मई 1919 ईस्वी को हुई थी। इसका मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। जिनेवा स्विट्जरलैंड का एक प्रसिद्ध शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फोर्ब्स की सूची में वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 की सूची में किस कंपनी को पहला स्थान मिला है? Option A Tata company, option B national thermal power corporation company, option C Reliance या option D Hindustan aeronautics limited company. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एनटीपीसी।
एनटीपीसी कंपनी के एम्प्लॉयर को वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 की सूची में फोर्ब्स पत्रिका में स्थान दिया गया है पहले नंबर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एनटीपीसी। नेक्स्ट है, औद्योगिक नीति 2020-25 की घोषणा किस राज्य सरकार ने की है? Option A Maharashtra, option B Kerala, option C Karnataka, option D Andhra Pradesh. तो हाल ही में औद्योगिक नीति 2020-25 की घोषणा करने वाला राज्य है कर्नाटक। नेक्स्ट है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त है? ऑप्शन ए 103, option B 76, option C 54 या ऑप्शन डी 94। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स की सूची में भारत को चौरानवे स्थान प्राप्त हुआ है। 107 देशों की सूची में भारत ने चौरानवे स्थान पर है। नेक्स्ट है, राजनीतिज्ञ द बैटल ऑफ बिलोंगिंग पुस्तक किसने लिखी है? Option A Shashi Tharoor, option B Amit Shah, option C V S Naipaul या ऑप्शन डी सलमान रश्दी। राजनीतिज्ञ द बैटल ऑफ बिलोंगिंग पुस्तक को लिखने वाले हैं शशि थरूर। शशि थरूर एक अंग्रेजी साहित्यकार हैं। नेक्स्ट है, 24 अक्टूबर को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? ऑप्शन ए अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना दिवस, ऑप्शन बी संयुक्त राष्ट्र दिवस, ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस या ऑप्शन डी अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस। 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस और संयुक्त राष्ट्र दिवस दोनों मनाया जाता है। इसके साथ ही भारतीय सद्भावना दिवस जो है वह 20 अगस्त को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना के शुभ अवसर पर 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस तथा 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस के रूप में मनाया जाता है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching.